महाराश्वर से हैं मोहम्मद जी स्वागत है आपका असलाम आलेकुम आतिन साथ जे वालेकुम असलाम तो मेरा है ना हारका फ्रिचेन हो गया है और दो ये डाले उसमें टैंक तो उसमें ना मेरा को अभी मैं फिरका ले रहा हूँ तो इस वापिस मुझे ब्लोकर ने होने चेही है इसके लिए तिरका ले रहा हूँ और कितना दिन लेना पड़ेगा मेरेको मैं आपके एक महिना होगे चालू किये और दो टाइम लेता हूँ मैं चंडे पानी के साथ गराम पानी सिलिया तो मेरा को बहुत तर्दी ओरी और मैं आपके दोक्तर ने ओ अवाँ मिझा आपके लिए तो मैं तो मैं एक वोकिन ने ओरली और करम ने जए गुली दावबा थे इसके मैं रहा रहा हूँ और जैटून का जो नमक और आलसी तो आलसी मुझे आलसी खाएगा तो फैट बढ़ेगा उससे कोछ ऐसा मतलब हरकौचर भी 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 चाड़ेगा वालसी से चीकी चीकी अच्छा देखिए अलसी में जो आल होता है उसमें फैट नहीं होता अलसी बदाम अखरोट इसके तेल फैट नहीं बलकर फैट को कम करते हैं यह याद रखें तो उससे फैट नहीं बड़ता और यह जो इस्टंट पढ़ेगा है जिसको भी इस्टंट पढ़ते है उनको बार-बार ब्लॉकिज होता है। ऐसे वरीदों को चाहिए साल में तीन महीने कम-स-कम यह सिर्का इस्तेमाल किया करें। दो-दो चम्मच दो बार तीन ले सकते हैं पूरे दिन में तीन-ती चम्मच भी ले सकते हैं। और इसमें एकचुट्की खाने का सोडै भी मिला सकते। कुछ लोग ऐसे होते जिनको इस सिर्का नहीं चलता। तो उन्हें चाहिए कि एकचुट्की खाने का सोडै जैतुन का नमक दो गिलास पानी मिलाकर, जिनमें एक बार या दो बार लियाकर इससे भी इन्हें वही फाइदा होना मुम्किन है